Hello everyone, question number first का fourth part इसमें भी आपको इस आपको यह करना है Quadratic equation को ही देखना है कि है या नहीं है इसमें तो कोई identity लगी नहीं रही है तो simple आप multiplication करोगे multiplication मैंने आपको बताया था last question में भी तो इसको पहले इन दोनों से multiply करेंगे फिर इसको इन दोनों से करते हैं x को 2x से करेंगे तो क्या आएगा 2x का square and x को 1 से करेंगे तो plus का x minus 3 को 2x से करेंगे तो 3 2 जा 6x और minus का and minus 3 को 1 से करेंगे तो plus minus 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 का 3 3 into 1 3 okay equal to यह अंदर multiply करेंगे x square plus का 5x clear है इतनी मत अब तो simple है इसको इधर ले आते हैं 2x का square plus का x minus का 6x minus का 3 minus x square minus 5x equal to 0 यह चीज़ है ठीक है तो इसमें देखते हैं क्या चीज़ हो रही है 2x square में से x square subtract हो कर क्या आएगा देखो पता है न यह 2 है और 2 में से 1 गया 1 तो 1 तो हम नहीं लिखते हैं हम simple x square लिख देंगे x square ठीक है और यहां पर देखो आपके पास plus का x minus का 6x तो यह आद आएगा minus का 5x minus का 3 x square पहले ही subtract हो गया तो उसमें से और यह बचा तिरफ minus का 5x equal to 0 तो यह देखो आपके पास आगया x square minus 5x minus 5x minus minus plus and this is 10x minus 3 equal to 0 और यह है क्या है quadratic equation यह प्यूकि जनल फोम में आपको पता है क्या होता है a x square plus b x plus c equal to 0 यह चीज होती है यह नहीं पता है जनल फोम ठीक है जिस तो जनल के अंदर हमारे पास यह होती है quadratic equation तो देखो यह इसमें आ रही है a1 है इसमें b minus minus का 10 है और c कितना इसमें minus 3 है तो clear है तो yes it is a quadratic equation okay simple okay thank you